क्या आपको पता है आपकी सौ रुपये पर डे की सेविंग या इन्वेस्टमेंट आपको करोड़पति बना सकती है? वो भी बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मात्र तीस साल, क्योंकि यहाँ पे हम सौ रुपये पर डे की बात कर रहे हैं और ये इन्वेस्टमेंट देखने में बहुत छोटी है। अब आप इसको अपने बजट के हिसाब से डिवाइड कर सकते हो। भाई किसी को दस रुपये पर डे के लिए इन्वेस्ट करना है, किसी को बीस रुपये, किसी को पचास रुपये, किसी को सौ रुपये, किसी को पाँच सौ रुपये, कोई हज़ार रुपये की भी वर्थ भी रखता है डेली की। तो ये आप अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो। मैं यहाँ पर एक ऑन एन एवरेज सौ रुपये की कैलकुलेशन लेके चलता हूँ कि अगर हम सौ रुपये पर डे का इन्वेस्ट करते हैं और अगर दस साल इन्वेस्ट करेंगे तो यहाँ पर हम सात लाख रुपए तक प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। बीस साल तक इन्वेस्ट करेंगे तो तीस लाख रुपए तक का प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। तीस साल इन्वेस्ट करेंगे तो एक करोड़ आठ लाख तक हम यहाँ पर अपने इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न ले सकते हैं और चालीस साल में वो पैसा हो जाता है तीन करोड़ छियासठ लाख रुपए। पचास साल में वो पैसा हो जाता है बारह करोड़ तेईस लाख रुपए। जबकि यहाँ पर जो हम रिटर्न्स कैलकुलेट कर रहे हैं वो ऑन एन एवरेज बारह परसेंट के सी ए जी आर पे कर रहे हैं। जबकि यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे म्यूचुअल फंड हैं जो लॉन्ग टर्म में बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, इवन तीस से पैंतीस परसेंट का सी ए जी आर भी दे सकते हैं। तो ऐसे कौन से फंड्स हैं वो जानने के लिए आपको चैनल पे विजिट करना पड़ेगा। मेरे मेन चैनल पे मैंने recently top five mutual fund की एक वीडियो शेयर की है। म्यूचुअल फंड में अगर इन्वेस्ट करना है तो वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। और अगर यहाँ पर आपको इन्वेस्ट करना है कुछ अच्छे शेयर्स में, कौन से शेयर्स वो रह सकते हैं जिसमें आपको बड़े आराम से मिनिमम बारह परसेंट का रिटर्न मिल जाएगा, तो वो वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा जिस चैनल पर आप ये वीडियो देख रहे हो। आप अगर चैनल पे विजिट करोगे तो आपको एक वीडियो मिलेगा निफ्टी फिफ्टी का। निफ्टी फिफ्टी वाले सभी स्टॉक्स ऑलमोस्ट आपको मिनिमम बारह परसेंट का ऑन एन एवरेज रिटर्न दे सकते हैं, जो आपको लॉन्ग टर्म में काफ़ी प्रॉफिटेबल साबित होने वाला है। अब थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं कि सौ रुपए की इन्वेस्टमेंट कैसे हमारे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगी। सौ रुपये पर डे की इन्वेस्टमेंट, अब यहाँ मैं सौ रुपये लेके चल रहा हूँ, आपका जो भी बजट हो आप अपने बजट के हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो। सौ रुपये पर डे का मतलब हुआ एनुअली मैं यहाँ पर जो इन्वेस्ट करने वाला हूँ वो रहेगा मेरा मात्र छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये। और जो हम रिटर्न्स कैलकुलेट कर रहे हैं वो कर रहे हैं बारह परसेंट के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर मैंने निफ्टी वाले रिटर्न्स लेके चल रहा हूँ। जो निफ्टी के स्टॉक्स आपको मिनिमम दे ही देते हैं इतना रिटर्न्स लॉन्ग टर्म में, वो लेके चल रहे हैं। अगर आपको थोड़ा सा रिस्क लेना है तो आप स्मॉल कैप या मिड कैप के म्यूचुअल फंड में जा सकते हो। और अगर आपको बिल्कुल सेफ रखना है अपने पैसे को, जो लोग सोचते हैं कि Stock Market में थोड़ा रिस्क है, तो अगर आप निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स में पैसा डालोगे तो कोई भी रिस्क नहीं है। इसलिए बिल्कुल सेफ रिटर्न्स पे अगर हम जाएं, मिनिमम बारह परसेंट की कंपाउंडिंग हमको देखने को मिलेगी।
बारह परसेंट के साथ अगर हम जाते हैं तो एक साल में हमारा जो इन्वेस्ट हो रहा है वो हो रहा है छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये। अब इसी को हम दस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिंपली हमारी जो इन्वेस्टमेंट हो गई वो हो गई तीन लाख पैंसठ हज़ार रुपये की। ये तीन लाख पैंसठ हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट तब हुई जब हमने सौ रुपये पर डे का इन्वेस्ट किया। अब आप ये सोचोगे कि निफ्टी फिफ्टी में हम सौ रुपये पर डे कैसे कर सकते हैं, तो आपको सौ रुपये पर डे नहीं करना है। सौ रुपये पर डे की एक एवरेज आएगी जब आप मंथली इन्वेस्ट करोगे। भाई यहाँ पर अगर हम कैलकुलेशन कर रहे हैं तो हमने जो टोटल छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये की कैलकुलेशन निकाली है वो एक साल की है। अब जिस समय मार्केट फॉल कर रहा है या तो आप छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये से उस समय इन्वेस्ट कर सकते हो या फिर मंथली बेसिस पे आप तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये की ऑन एन एवरेज जो भी इन्वेस्टमेंट आपकी बनती है उसके हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। डिपेंड करता है आप कौन से निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हो। अगर बड़ी वैल्यूएशन का स्टॉक है तो आप उसमें क्वार्टरली बेसिस पे, हाफ ईयरली बेसिस पे कर लो। अगर वो बड़ी वैल्यूएशन का नहीं है, छोटी वैल्यूएशन का है तो मंथली बेसिस पे कर सकते हो, या फिर लमसम पेमेंट डालना है, एक ही बार डालना है कि छत्तीस हज़ार पाँच सौ एक ही बार इन्वेस्ट करना है मुझे साल में, तो फिर आप मार्केट में जब भी अच्छा खासा करेक्शन या फॉल होता है उस समय इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये तो हम कैलकुलेशन बेसिस पे ऑटोमेटिकली समझ जाएंगे कि भाई अगर हम दस साल के लिए करेंगे तो हमारी टोटल दस साल में कितनी कैलकुलेशन जा रही है, तीन लाख पैंसठ हजार रुपए की। अब तीन लाख पैंसठ हजार रुपए भी आप चाहो अगर आपके पास सेविंग में है तो इनिशियली वन टाइम पेमेंट भी डाल सकते हो, वो आपके लिए और ज़्यादा फायदेमंद होगा, क्योंकि जब उस पे सी ए जी आर बारह परसेंट का कैलकुलेट होगा तो उसके रिटर्न्स और ज़्यादा बनेंगे। और ये मैं जो बारह परसेंट मिनिमम लेके चल रहा हूँ, ये निफ्टी फिफ्टी के जो स्टॉक्स हैं आउट परफॉर्मर उन्हीं के बेसिस पे लेके चल रहा हूँ। यही अगर आप म्यूचुअल फंड में जो थोड़ा सा रिस्की है, मिड कैप या स्मॉल कैप में जाओगे तो हो सकता है बीस तीस चालीस परसेंट का सी ए जी आर भी आपको मिल जाए दस सालों के अंदर, बीस सालों के अंदर या तीस सालों के अंदर, तो आपका जो पैसा है उसकी कैलकुलेशन मल्टीप्लिकेशन जो होगी वो बहुत ज़बरदस्त हो जाएगी। यानी कि जो हम एक साल में छत्तीस हज़ार पाँच सौ या दस साल में तीन लाख पैंसठ हज़ार रुपये जमा कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, हो सकता है दस साल में वो तीन लाख पैंसठ हज़ार रुपये ही आपका पच्चीस से तीस लाख रुपए, इवन चालीस पचास लाख रुपए तक भी बन चुका हो। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हम जो भी पैसा म्यूचुअल फंड में लगाते हैं, म्यूचुअल फंड आगे उसको इन्वेस्ट करते हैं और वो उस जगह इन्वेस्ट करते हैं जहां से हाई रिटर्न्स जनरेट होते हैं। मतलब करेंगे वो भी स्टॉक्स में, बट उन स्टॉक्स में जो बहुत ही हाई रिटर्न्स उनको बनाकर देंगे, और जब सही समय होगा तो म्यूचुअल फंड उस स्टॉक को सेल करके दूसरे स्टॉक को परचेज कर लेते हैं जो अब उसके आउट परफॉर्म करने वाला है। तो ये सिंपल सी कैलकुलेशंस हैं जिसको अगर आप करो तो आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा करोड़पति बनने में। थोड़ा सा देखो मार्केट में जब भी गिरावट हो, पैसा वो समय सही होता है डालने के लिए, क्योंकि टॉप में मार्केट है उस समय अगर आप डालोगे तो हो सकता है मार्केट का भी थोड़ा सा इनिशियली पाँच से दस परसेंट फॉल करा तो आपको खरीदने के बाद लॉस होने लगेगा। बट अगर आपने उस गिरावट में पैसा डाला, जब मार्केट रिकवर होगा तो आपको इनिशियली खरीदने के बाद प्रॉफिट होने लगेगा।
लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट में कभी भी नुकसान नहीं होता, बशर्ते आपने अच्छी कंपनी में पैसा लगाया हो, क्योंकि अगर आपने गलत कंपनी में पैसा लगाया है तो आप एक करोड़ भी लगा लो, हो सकता है दस साल बाद वो एक करोड़ वापस भी ना मिले। बट अगर आपने अच्छी कंपनी में पैसा लगाया है और एक करोड़ रुपए आज लगा रहे हो, एक लाख रुपए लगा रहे हो या दस हजार रुपए लगा रहे हो, तो हो सकता है दस साल बाद वो पांच गुना हो चुका हो, दस गुना हो चुका हो। इसकी कोई भी स्पेसिफिक कैलकुलेशंस नहीं है। बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं कि अगर मैं एक हज़ार रुपये आज डालना स्टार्ट करूंगा मार्केट में तो मैं बीस साल डालूंगा तो बीस साल बाद कितना मिलेगा। ऑन एन एवरेज आप ये लेके चलो कि मिनिमम बारह से पंद्रह परसेंट का सी ए जी आर मार्केट आपको दे देगी अगर आपका विजन है लॉन्ग टर्म का। और इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है? इन्वेस्ट करना। इन्वेस्टमेंट का मतलब ये नहीं होता कि आपने आज पैसा डाला और कल से ही देख रहे हो वो बढ़ा या घटा। इन्वेस्टमेंट का मतलब है पाँच साल के लिए, दस साल के लिए, पंद्रह साल के लिए, बीस साल के लिए इन्वेस्ट करो। आपके घर में अगर कोई मेंबर ऐसा है, जैसे सपोज कीजिए आप न्यूली मैरिड हो, आप अपने बेबी के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर आप थर्टीज़ में चल रहे हो, थर्टी फाइव या फोर्टीज़ में चल रहे हो, मतलब थर्टी से फोर्टी के बीच में आपकी एज है, आप अपने आने वाले दस साल पंद्रह साल बाद रिटायरमेंट सोच रहे हो, तो उसके लिए आप इन्वेस्ट कर सकते हो कि मैं दस साल इन्वेस्ट कर लेता हूँ या पंद्रह साल इन्वेस्ट कर लेता हूँ। अगर आप इक्विटी में या Stock Market में पैसा लगा रहे हो ना, तो आपको रिटर्न्स बैंक के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा मिलेंगे। अगर आप कोई प्रॉपर्टी भी खरीद रहे हो, प्रॉपर्टी में कभी भी फ्लक्चुएशन की वजह से हो सकता है वो रेट भी ना मिले जिस रेट में आपने खरीदी है, और ऐसा भी हो सकता है कि वो आपको तीन चार गुना के रिटर्न्स भी दे दे पाँच साल दस साल के अंदर। बट इक्विटी में क्या होता है कि इक्विटी में अगर कोई एक अच्छा स्टॉक आपको सही समय पे मिला और वो चल गया और वो बहुत अच्छे से चल गया, तो हो सकता है वो आपको बीस तीस चालीस गुना पचास गुना के रिटर्न भी बना कर दे दे। तो इसलिए इन्वेस्टमेंट Stock Market में भी जरूर करना चाहिए। अगर आपके पास टोटल सेविंग दस लाख रुपए है तो आप उसका दस परसेंट भी अगर मार्केट में लगाओगे ना, दस साल पंद्रह साल बाद वो आपको काफी गुना पैसा बनाकर दे सकती है, बशर्ते आपने अच्छी कंपनी पिक की हुई है। फालतू के जो पैनी स्टॉक्स हैं उनमें बिल्कुल भी नहीं जाना, अच्छी कंपनीज में इन्वेस्ट करो। दस साल में बड़े आराम से आपका पैसा जो है डबल हो जाएगा, और अगर अच्छी ग्रोथ हो गई तो तीन चार पांच गुना भी पैसा हो जाए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बीस साल में बहुत ही आराम से आपके पैसे में फाइव टू टेन एक्स की मल्टीप्लिकेशन देखने को मिलेगी। यानी कि अगर आपने दस हजार रुपये साल का भी लगाया और दस साल में एक लाख रुपए लगाया और बीस साल के लिए छोड़ दिया, तो हो सकता है वो पैसा जो आपने सिर्फ एक लाख रुपए लगाया दस लाख बीस लाख तीस लाख भी बन चुका हो, तो कोई भी बहुत बड़ी बात नहीं है। क्योंकि अच्छी कंपनीज ना लॉन्ग टर्म में बहुत ज़बरदस्त रिटर्न्स डिलीवर करती हैं, जिनको आपके देख के होश भी उड़ जाएंगे। ऐसी ऐसी कंपनी है जिन्होंने तीन रुपये दो रुपये से मार्केट में अपनी लिस्टिंग में शुरुआत की थी और आज वो ढाई ढाई तीन तीन हज़ार रुपये पे देखने को मिलती हैं। मतलब वो इतनी गुना बढ़ चुकी हैं और उन्होंने इतना डिविडेंड दे दिया, इतने बोनसेस दे दिए कि आज के समय पे जिस भी व्यक्ति ने उसको दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये में खरीदा था, वो करोड़पति बन के बैठा हुआ है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हमेशा प्रॉफिटेबल रहती है, बस आपका विजन लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। इसलिए सौ रुपये की इन्वेस्टमेंट से भी आप बड़े आराम से करोड़पति बन सकते हो। और ये विजन आपको रखना होगा कि मेरे को दस साल जाना है, बीस साल जाना है, पंद्रह साल जाना है या तीस साल जाना है, पच्चीस साल जाना है। विजन आप अपना क्लियर रखो, इन्वेस्टमेंट अपनी रूटीन पे करते रहो, ये इन्वेस्टमेंट आपको फ्यूचर में बहुत पैसा बना कर देगी। तो उम्मीद करता हूं भाई वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ नए टॉपिक में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you for watching.